हलो हाई नमस्ते मैं हूँ शिखा शर्मा और आप देख रहे हैं हिंदी रश टीवी रश का भौकाल यानि की टीवी की बड़ी खबरें शुकुछ रंग प्यार के ऐसी भी की आक्टर आशिश रॉय इन दिनों ICU में एडमिट है बता दे कि उनका एक सोशल पोस्ट वाइरल हो रहा है इस पोस्ट पर उन्होंने अपनी आर्थिक मंदी के बारे में बात की है उन्होंने बताया है कि उन्हें पैरल इसका अटैक आया था और वो कुछ दिनों से ICU में हैं जिसके चलते उन्हें कुछ पैसों के जरूरत है उनके इस पोस्ट पर बहुत सारे अक्टर्स ने अपनी प्रतिक्रियाएं दी है और कुछ लोगों ने उनकी बैंक की डीटेल्स भी मांगी है जिसकी वज़ा से वो उनकी मदद कर सकें बता दें कि आशिश रोयक को कुछ दिनों पहले ब्रेन में ब्लड क्लोट्च हुए थे जिससे उनकी सरजरी भी हुई थी अपनी बिमारी के चलते उन्हें बहुत समय से कोई भी नया प्रोजेक्ट नहीं मिला है ये बहुत ही दुख की बात है कि इतने बड़े अभी नेता को आर्थिक मंदी का सामना करना पड़ रहा है इन्हें आपने रंग प्यार के ऐसे भी के अलावा ससुराल सिमर का मेरे अंगने में बा बहु और बेबी ब्योम केश बक्षी जैसे कई सारे सीरिल्स में देखा होगा आगे बढ़ते हैं एक और मज़ेदार खबर की तरफ क्या आप जानते हैं सारा भाई वसस सारा भाई के साहिल यानि सुमित रागवन पियार चोपड़ा की महाभारत का हिस्सा थे जी हाँ आपने सही सुना महाभारत में साहिल यानि की सुमित भी शामिल थे इस बारे में सुमित ने खुद खुलासा किया है और बताया है कि महाभारत में वो सुदामा के किरदार में नजर आएं थे इस दोरान उनकी उम्र थी महज 16 साल उन्हें नहीं पता था कि वो एक दिन टीवी इंडस्टी के इतिहास का हिस्सा बन जाएंगे उन्होंने बताया कि जब महाभारत फिर से वापस आई है तब लोगों ने बहुत सारे स्क्रीन चौट उनके साथ शेर करते हुए उनसे पूछा है कि क्या ये सुदामा का किरदार आप ही ने निभारा है सुमित ने ये भी बताया कि वो अपने आपको बहुत ही धन्य मानते हैं कि वो इतने बड़े शो का हिस्सा थे बता दें कि पावर कपल विवेक दहिया और दिव्यंका दहिया एक साथ मिलकर एक बिजनस स्टार्ट कर रहे हैं ये बिजनस है एक प्रड़क्शन हाउस जिसका नाम है वन रीजन फिल्म्स बता दें कि दो साल पहले ही उन्होंने वन रीजन फिल्म्स को रेजिस्टर करवाया था और अब लॉकडाउन के चलते वो इस पर काम करने चुरू कर रहे हैं दोनों ने ही लंडन से फिल्म्मेकिंग का कोस किया है जिसके चलते वो चाहते हैं कि अपनी क्रेटिविटी को वो और आगे बढ़ाएं इस बारे में बात करते हुए विवेक ने भी यही कहा है कि वो चाहते हैं कि इस lockdown के समय जो उन्हें समय मिला है उसे वो productive बनाए और इसलिए उन्होंने इस पर काम करना शुरू कर दिया है उन्होंने बताया है कि इस production के चलते उनका एक ad shoot भी shoot हुआ है इसी के साथ बहुत सारे project भी lined up है लेकिन इन सब के बारे में वो धीरे धीरे खुलासा करेंगे आपकी फेवरेट अभिनेतरी शिवांगी जोशी अपने ही जन दिन पर बहुत ही निराज थी बता दें कि उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया था कि वो इस दिन अपने फैन से बात करेंगी लाइव चैट के दौरान लेकिन कुछी समय बाद उन्होंने एक और पोस्ट शेर किया और लिखा कि वो लाइव नहीं आ सकती और इसके पीछे उनकी कोई personal problem है उन्होंने लोगों से उम्मीद की कि वो इनकी इस परिशानी को समझेंगे बता दें कि इस समय था 18 मई का और इसी दिन उनके दादा जी का देहांत हो गया शिवांगी ने इस बारे में एक और पोस्ट किया और बताया कि उनके दादा जी का देहांत हो चुका है बता दें कि शिवांगी अपने दादा जी और अपने समस्त परिवार से काफी करीब है अपने दादा जी के चले जाने का दुख वो लोगों के साथ जरूर बाट रही है लेकिन वो बहुत ही निराज भी है वहीं आज के इस वीडियो को खत्म करते हैं एक बहुत ही नोस्टैल्जिक इन्फॉर्मेशन से बता दें कि काटा लगा गाने को लेकर शिफाली जरीवाला ने एक बहुत बड़ा खुलासा किया है उन्होंने बताया है कि इस गाने के लिए उन्हें कितने रुपए मिले थे जी हाँ बिग बॉस 13 में नजर आ चुकी कांटा लगा गर्ल से नाम से फेमस हुई आक्ट्रिस शिफाली जरीवाला एक बार फिर चर्चा में आ गई है शिफाली जरीवाला ने इस गाने को लेकर एक खुलासा किया है और बताया है कि उनका परिवार खास कर उनके पापा आक्ट्रस के फिल्म इंडस्टी में जाने से बिलकुल खुश नहीं थे शिफाली ने खुलासा करते हुए बताया कि उस समय में कॉलेज में थी मैं ऐसे परिवार से संबंध रखती हूँ जहां पढ़ाई लिखाई की ओर ज्यादा ध्यान दिया जाता है मेरे पिता ने मुझे अपनी पढ़ाई पर ध्यान देने के लिए कहा था लेकिन मैं ये करना चाहती थी क्योंकि इसके लिए मुझे पैसे मिल रहे थे मुझे इस गाने के लिए 7000 रुपे मिले थे और मैं खुद को टीवी पर देखना चाहती थी इसे के साथ शिफाली ने आगे बताया कि इस गाने को लेकर सबसे पहले उन्होंने अपनी मा को मनाया इसके बाद दोरों ने मिलकर इस गाने के लिए पापा को तयार किया जिसके बाद शिफाली जरीवाला कांटा लगा सौंग के रिमिक्स वर्जिन में नजर आई शिफाली जरीवाला ने आगे इंटरव्यू में कहा कि कांटा लगा गाना लोगों को बहुत पसंद आया ये मेरे लिए परियों की कहानी जैसा था इसने मेरी जिन्दगी को पूरी तरह बदल दिया बता देंके शिफाली बिग बॉस में अपने खेल से लोगों का दल जीतने में सफल रही थी बिग बॉस के चलते सोशल मीडिया पर उनकी फैन फॉलिंग भी खूब बढ़ गई है वहीं शिफाली सोशल मीडिया पर काफी अक्टिव रहती है और अपनी तस्वीरों को लेकर मीडिया की सुर्खियों में भी चाही रहती है टीवी की छोटी और बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए हिंदिराश